इस भाग दौर बरी जिंदगी में और स्पेशली बदलते लाइफस्टायल में आपके लिए एक सेक्योरिटी कवर के लिए एक मेडिकल इंशॉरंस डेफिनिटली आप लेते हैं लेकिन क्या critical illness plan आपने अभी तक लिया है क्योंकि बदलते lifestyle के साथ आती है धेरोब बीमारिया ऐसा नहों कि आपके साथ कोई ऐसी बीमारी हो लेकिन definitely उससे आपको सुरक्षित रखने के लिए हम critical illness plan की खासियत के बारे में जाने हमारे साथ फिरोज अजीज है फिरोज डेफिनिटली critical illness plan के तमाम features पर हमने चर्चा की है लेकिन सबसे important ये भी जाना हो जाता है कि कुछ precautionary measures के हमें in fact यहाँ पर बात करना चाहते है कि कोई भी policy लेने से पहले जो कि critical illness plan है क्या ये देखना चाहिए क्योंकि कई लोगों में ignorance भी होती है कई agent के चक्कर में भी शाद पूछना पाए okay fine मेरे सामने एक agent है वो मुझे बता दाएगा कि कौन सी मुझे policy लेनी है ये लेना कितना important है और कितना देखना चाहिए कि आपके cover में कौन कौन सी बीमारिया covered है और कौन सी नहीं है और क्या उसमें tick और cross भी किया जा सकता है कि all right मुझे इसके तहत covered चाहिए और ये covered नहीं चाहिए हाँ इनको कहते है exclusions and inclusions ये ही सबसे important fine print होता है आपकी insurance policy का तो इस पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है insurance के policy documents को completely पढ़ना और exclusions और inclusions को देखना और अगर आपकी inclusions करनी है तो आपकी inclusions choice पे हो सकती है of course हो सकती है तो आप ये cover इसको cover करना है इसको cover नहीं करना है उसके हिसाब से insurer आपको नयाब premium आपकी requirement के साफ से customize करने की शमता रखता है especially private sector insurance companies customize करती है और आपको ये provision देती है कि आप exclusions और inclusions को choose कर पाए बट ये सबसे important aspect होता है apart from another aspect called sub limits वो sub limits ये होते हैं कि test के लिए कितने आपकी limit है अगर मानों की उधारन के तार पे पांच लाग रुपे का आपका cover है तो उसके नीचे sub limits लिखी होती है कि डेड़ लाग रुपे से जादा आप test के लिए नहीं खर्चा कर सकते hospitalization के लिए ये limit है तो 5 lakhs की overall limit में sub limits होती है तो sub limits को check करना और exclusion inclusion check करना are the important fine print of a health insurance especially the critical health insurance बट फिरोज अगर policy लेने के बाद कोई बीमा company ये कह दे कि ये particular बीमारी इसमें covered ही नहीं है तो ऐसी situation में क्या करना चाहिए और पहले सबसे पहले इस situation arise ही क्यों हो देखिए अगर आपने inclusions exclusions ठीक से पढ़े हैं तो ऐसी situation आपको ये surprise मिलने की बहुत कम संभावना है कि आपने जब critical illness discover हुई तो फिर आपने discover कि मेरी insurance policy में covered नहीं है तो इसको ध्यान रखना और इसकी एक zirox copy अपने पास रखना कि क्या inclusions हैं और क्या exclusions हैं ताकि आपको कभी और future में लगे कि ये exclusion आपको गवारा नहीं है और आपको दूसरी policy खरीदनी है तो आप खरीद पाएं क्यूंकि काफी काफी बार आप insurance policy खरीद के भूल जाते हैं और उसकी आपकी जो प्रोविजिन्स हैं वो documents नहीं रखते हैं तो उसमें से important inclusion inclusion and exclusion का अगर एक copy आपके पास रखें और उसको revisit करें every financial year की ये acceptable है की नहीं है तो ये surprises की संभावना काफी कम होने की chance है आपकी और बेटर यही रहेगा फिरोज की एक online ही critical illness policy ले और definitely जो अभी recently insurance sector regulation हुए है उसमें online policies लेने पर ज्यादा जूर दिया गया है क्या critical illness policies भी इसके तहता है तेखिये ये online definitely खरीदनी चाहिए बट इसमें थोड़ी जादा complication होती है क्योंकि एक आम layman को पता नहीं होता है क्या inclusions होने चाहिए क्या fine print है तो एक advisor रखना जादा जरूरी है online खरीदने से आपको premiums की बच्चत होगी definitely अगर आप कोई platform जैसे आपने electronic media में correctly advice लेके फिर online execute किया तेन इस a safer option वरना अगर आपने जादा homework नहीं किया और पढ़ाई नहीं की और आपने देखा नहीं कि क्या important aspects हैं और आपने online खरीद लिया तो surprises की chances negative surprises की chances बढ़ जाती है अगर एजन्स जो होते हैं वो lucrative options भी देते हैं कई ऐसी policies की बारे में बताते हैं शायद जो policy धारक है वो उसको अच्छा समझ कर ले ले उसके लिए कैसे homework करने की ज़रूरत है देखिए क्या होता है कि काफी commission driven advice होती है अगर वो scheme को पुष करते हैं तो आपको एक online at least उसकी comparisons करना और आपको अपना homework करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि advisors के बिना पर ही मतलब on just the basis of the advisor आपको नहीं खरीदनी चाहिए आपको अपना homework करना चाहिए क्योंकि बहुत important aspect है और आपको homework करके फिर advisor की advice लेना ज़रूरी है या फिर online खरीदे but homework is mandatory homework करना बहुत ज़रूरी कोई भी policy लेने से पहले in fact आपको सोच समझ के research करके policy लेनी चाहिए health insurance definitely आप इसे कई लोगों ने लिया होगा लेकिन definitely critical illness plan लेने के बारे में भी आप ज़रूर सोचिए उसके क्या फायदे है क्या points है यह हमने आज अपने शो में discuss किया ही है thank you so much फिरोज अजीज हमारे साथ मारी गरू के आज किस episode में जोड़ने के